नमस्कार, आप देख रहे हैं एक्टिविस्ट वेद, मैं हूं Ved Prakash, साथ में Manish Paswan है। बात करेंगे हाजीपुर की। हाजीपुर में 16 उम्मीदवार जो नामांकन किए थे इस लोकसभा चुनाव 2019 में, 16 उम्मीदवारों का जो नामांकन है वो रद्द कर दिया गया। हालांकि नामांकन तो बहुत लोगों ने किया, लेकिन 16 उम्मीदवारों, ये बहुत बड़ा मामला है कि 16 उम्मीदवारों का नामांकन रद्द कर दिया जाता है। इसके पीछे क्या कुछ वजह है, ये जानने की कोशिश करेंगे Manish Paswan से। Manish Paswan आ, उसी संसदीय क्षेत्र से आते हैं।
उम्मीदवारी रद्द की गई है, ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है। और आप सोच सकते हैं कि Bihar के आप किसी भी 40 सीटों में देख लें तो ऐसा कहीं नहीं हुआ है और हाजीपुर में ही ऐसा क्यों हुआ है। देखिए 16 उम्मीदवार में ये इंपॉर्टेंट है कि 16 में 12 पासवान है। और आपको बता दें कि 2009 के चुनाव में जब Ramvilas Paswan चुनाव हारे थे तो मात्र तीन पासवान उम्मीदवार जितना वोट काट लिए, लगभग साठ जी निर्दलीय उम्मीदवार तीन पासवान सत्रह हजार, तेरह हजार, दस हजार ऐसे करके लगभग
निर्दलीय? का
साठ हजार वोट काट लिए थे, जिससे Ramvilas Paswan हार गए थे।
कितने हजार वोट से आ रहे थे?
वो लगभग अड़तीस हजार वोट से हारे थे और उसका बहुत बड़ा रीजन वो रहा था, लगभग एक लाख से ऊपर वोट निर्दलीय उम्मीदवार काट लिए थे। तो इस बार उनका ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है कि अपने भाई को किसी भी प्रकार से जिता दे और किसी भी दूसरे दलित नेता को आगे नहीं बढ़ने दे, तो ये इसमें बहुत बड़ा षड्यंत्र है। और दूसरी बात कि ईवीएम अगर 16 उम्मीदवार का नामांकन रद्द नहीं होता तो दो ईवीएम हो जाता, दो ईवीएम मशीन रहता तो उसमें ओवरलैप हो जाता, लोग नहीं समझ पाते हैं, तो उस उससे भी नुकसान हो सकता था। उससे उसमें खास करके मेन स्ट्रीम पार्टी के उम्मीदवार को नुकसान उठाना पड़ता है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि ये बहुत बड़ा षड्यंत्र है लोकतंत्र का।
पासवान जाति के वोटों का बंटवारा नहीं हो, इसलिए ऐसा किया गया, ये आपका आरोप है।
जी जी नहीं हो, इसलिए ऐसा किया गया। जी मेरा बिल्कुल। और आप देखेंगे तो आपको ऐसा पता लगेगा कि Ramvilas Paswan जी नहीं चाहते हैं कि दूसरे लोग आगे आए। और दूसरी बात, इस बार और एक प्रभावशाली उम्मीदवार थे निर्दलीय प्रेम शंकर पासवान, जो जंदाहा प्रखंड के निर, निर्विरोध प्रमुख बन चुके हैं और वो काफी प्रभावशाली और खास करके पासवान कम्युनिटी में आपको बता दें कि उत्तर Bihar में बहुत प्रभाव रखते हैं। और हाजीपुर के एक एक घर में पासवान कम्युनिटी में उन्होंने जाके लोगों से मिला है, तो उनका संपर्क है और वो बहुत बड़ा रोल निभा सकते थे। ऐसे बहुत सारे बाहरी उम्मीदवार थे जिनको 500 भी वोट नहीं आता, लेकिन जो लोकल उम्मीदवार हैं उनका प्रभाव पड़ता है। बहुत सारा उसका तरीका है, उनका रिलेटिव होते हैं और लोगों का वहाँ पे काम होता है।
मतलब स्थानीय जो उम्मीदवार है पासवान,
जी स्थानीय उम्मीदवार बहुत प्रभावशाली होता। और आपको बता दें बारह उम्मीदवार में लगभग पाँच छह ऐसे उम्मीदवार हैं जो प्रभावशाली थे और वो आपको बता दें इस बार कम से कम नहीं तो सात हजार, आठ हजार, दस हजार से ऊपर वोट लाते।
तो इससे Ramvilas Paswan के भाई जो वहां से चुनाव लड़ रहे हैं पशुपति पारस, उनको नुकसान हो सकता था, ये आरोप Manish Paswan का है। दलित एक्टिविस्ट हैं Manish Paswan, इस तरह का आरोप लगा रहे हैं कि Ramvilas Paswan ने षड्यंत्र किया है।
जी बिल्कुल, हम हाथ जी।
तो कोई तो वजह होगी ना उम्मीदवारी रद्द करने की।
जी, बहुत वजह आपको बता दें कि वो चाहते हैं कि हमारा भाई किसी भी प्रकार से जी।
नहीं, जब डीएम ऑफिस में रद्द किया गया निर्वाचन पदाधिकारी के द्वारा,
जी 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 जी। हाँ, तो ये आपको वजह क्लियर नहीं किया गया है और इसके लिए भी लोगों को लोग बहुत सारे लोग जी स्क्रूटनी में बुलाया जाता है, लेकिन अब ये सवाल है अभी तक क्लियर नहीं है कि स्क्रूटनी स्क्रूटनी में क्या हुआ नहीं हुआ।
स्क्रूटनी में बुलाया जाता है सबको बाकायदा।
तो ये बहुत बड़ा सवाल है और उसके लिए हम लोग भी सोच रहे हैं कि आरटीआई डालेंगे आखिर क्या हुआ है। अगर कोई रीजन हो तो 16 उम्मीदवार को कैसे किया जा सकता है? और बहुत सारा सीट है जहां पे बहुत उम्मीदवार लड़ रहे हैं, वहां तो ऐसा नहीं हुआ, लेकिन हाजीपुर में ही ऐसा क्यों हुआ, ये प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है।
चलिए, तो ये मनीष पासवान का आरोप Ramvilas Paswan पर सीधे तौर पर है कि पासवान जाति के उम्मीदवार, बारह उम्मीदवार पासवान जाति के वोट को काट न लें, जिसकी वजह से Ramvilas Paswan ने षड्यंत्र के तहत बारह पासवान उम्मीदवारों की उम्मीदवारी रद्द करवा दिए हैं। ये आरोप मेरा नहीं है, मनीष पासवान का।
हाँ, इसमें एक और प्रभावशाली उम्मीदवार थे, ये रमई राम जी की बेटी भी लड़ रही थी चुनाव, और दसई चौधरी जी का भी हो गया था नॉमिनेशन, उनका भी हो गया था, लेकिन उन्होंने फिर डीएम पे दबाव डाला तो उनका फिर से उनका नामांकन कर दिया गया। दसई चौधरी जी 2009 के चुनाव में, जी जी 2009 के चुनाव में वो तीसरे स्थान पे कांग्रेस से वो लड़े थे जी, और सांसद भी रहे हैं
सांसद रहे हैं। वो तो सांसद रहे हैं वहाँ से। हम्म, दसई चौधरी, अब उनका नॉमिनेशन है,
जी, उनका दसई चौधरी जी का नॉमिनेशन है।
मतलब ठीक है। तो आरोप मनीष पासवान का है। देखिए क्या कुछ होता है, इनका भी प्रयास देखिए करें कि आरटीआई करेंगे, देखिए क्या कुछ करते हैं। हालांकि बारह पासवान जाति के चार अन्य सोलह उम्मीदवारों की उम्मीदवारी रद्द करना, गलती हुई है तो सुधारने का अवसर दिया जाना चाहिए और कुछ कमी हो पेपर्स में तो उसकी मांग की जा सकती थी, उस स्क्रूटनी इसी के लिए होता है। लेकिन बावजूद इसके सोलह उम्मीदवारों की उम्मीदवारी रद्द करना कहीं ना कहीं कुछ तो है, ये तो है।
बिल्कुल।
जो भी हो, आपको क्या लगता है आप हमें बताइए कमेंट में, और वीडियो इस तरह देखते रहिए।